Hello everyone, welcome back to my channel let's learn everyone. मैं आप सभी का एक बार फिर से अपने चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज के Vocabulary Learning Lesson में हम सीखेंगे ट्वेल्थ मई 2021 के न्यूज़पेपर से कलेक्ट किए हुए vocabularywords। Vocabularywords चाहे किसी भी न्यूज़पेपर से कलेक्ट किए हुए हों, सभी वर्ड्स किसी भी न्यूज़पेपर एज वेल एज कोई सी भी इंग्लिश को रीड करने के लिए उतने ही यूज़फुल होते हैं जितने कि जिस न्यूज़पेपर से कलेक्ट किए हुए वर्ड्स होते हैं। तो आप लोग इस बात पर ध्यान देने की जगह कि मैंने किस न्यूज़पेपर से कलेक्ट किए हैं वर्ड्स, वर्ड्स को समझने और उनको यूज़ करने पर और साथ ही उनको अपने डेली कॉन्वर्सेशन में यूज़ करने पर ज़्यादा ध्यान दीजिए, तभी ये वर्ड्स आपके लिए हेल्पफुल रहेंगे। तो चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट। फर्स्ट वर्ड है हमारा ह्यूब्रिस। ह्यूब्रिस एक नाउन है जिसका मतलब होता है अभिमान, घमंड, अक्खड़पन, हेकड़ी, अहंकार या गर्व। सिनोनिम वर्ड्स हैं इसके arrogance, pride, vanity, conceit, haughtiness, egotism, uppityness, snobbery और एयर्स। एंटोनिम वर्ड्स हैं इसके modesty, politeness, humility, humbleness, civility, meekness और नाइसनेस, मतलब विनम्रता, नम्रता, शिष्टता या अच्छाई। एग्जाम्पल है his hubris is so high that he thinks he is perfect and superior to all and everyone should do whatever he wants. उसका घमंड इतना ज़्यादा है कि वह सोचता है कि वह एकदम सही है और सबसे श्रेष्ठ है और हर किसी को वही करना चाहिए जो वह चाहता है। तो ह्यूब्रिस का मतलब होता है अभिमान, घमंड, अक्खड़पन, हेकड़ी, अहंकार या गर्व। नेक्स्ट वर्ड है फ्लिंच। फ्लिंच एक वर्ब है जिसका मतलब होता है घबराकर पीछे हटना, किनारे होना, कतराना या बचना। मतलब कोई भी ऐसी सिचुएशन या कोई भी ऐसी बात जिससे डर के या घबराकर पीछे हो जाना या उस बात से या उस सिचुएशन से बचने की कोशिश करना या उससे बचना। सिनोनिम वर्ड्स हैं इसके shrink, recoil, escape, wince, cringe, dodge, evade, squinch और ट्रेम्बल। एंटोनिम वर्ड्स हैं इसके confront, face, meet, fight, struggle और डेयर, मतलब मुकाबला करना या सामना करना, मतलब उस सिचुएशन या उस बात से पीछे ना हटकर उसका मुकाबला करना या उसका सामना करना। और एक्सेप्ट और अडॉप्ट मतलब स्वीकार करना या अपनाना, उस सिचुएशन को या उस बात को स्वीकार करके आगे बढ़ना या उस बात को अपनाना। एग्जाम्पल है।
He never flinches from doing any work given to him. वह उसे दिए गए किसी भी काम को करने से कभी पीछे नहीं हटता है। यहाँ पर सिचुएशन है, मतलब कि कोई काम करने को जब भी दिया जाता है तो वो उस काम से घबराकर पीछे नहीं हटता है। सेकंड एग्जाम्पल है he didn't even flinch when the nurse clean the wound. जब नर्स ने घाव को साफ किया तो वह घबराया भी नहीं, मतलब डर के या दर्द से वो घबराकर पीछे नहीं हटा या घबराया नहीं। तो फ्लिंच का मतलब होता है घबराकर किसी सिचुएशन से या किसी बात से घबराकर पीछे हटना, किनारे होना, कतराना या बचना, या फिर दर्द से पीछे हटना या दर्द की वजह से घबरा जाना। तो इस तरह से फ्लिंच को हम दो तरह से यूज़ कर सकते हैं, एक तो किसी भी डर की वजह से घबराकर पीछे हटना या फिर किसी दर्द की वजह से पीछे हटना। नेक्स्ट वर्ड है हमारा क्रीडेंस। क्रीडेंस एक नाउन है जिसका मतलब होता है विश्वास, साख, भरोसा, यकीन या विश्वसनीयता। सिनोनिम वर्ड्स हैं इसके faith, belief, trust, credit, assurance, acceptance, reliance, believability, credibility और प्लॉजिबिलिटी। एंटोनिम वर्ड्स हैं इसके disbelief, discredit, distrust, incredulity, impeachment, scepticism, suspicion और डाउट। मतलब अविश्वास, संदेह, शक या संशय। क्रीडेंस का मतलब होता है किसी चीज़ पर या किसी फैक्ट पर या किसी बात पर विश्वास या भरोसा, और उसके एंटोनिम वर्ड्स का मतलब होता है किसी बात पर या किसी फैक्ट पर या किसी बिलीफ पर संदेह या शक। एग्जाम्पल है इसका, now people are giving credence to the fact that Ayurveda is also an effective way for the treatment of chronic and incurable disease. अब लोग इस तथ्य पर विश्वास कर रहे हैं कि पुरानी और असाध्य बीमारी के इलाज के लिए आयुर्वेद भी एक प्रभावी तरीका है। तो क्रीडेंस का मतलब होता है भरोसा, और क्रॉनिक का मतलब होता है पुरानी, और इनक्योरेबल का मतलब होता है असाध्य, मतलब जिसका कोई इलाज ना हो। Next word is eschew. Eschew एक वर्ब है जिसका मतलब होता है बचना, दूर रहना, परहेज करना, त्यागना या छोड़ना। सिनोनिम वर्ड्स हैं इसके shun, avoid, abstain, refrain, abjure, forgo, renounce, abandon और रिलिंक्विश, मतलब छोड़ना या परहेज करना या त्यागना। एंटोनिम वर्ड्स हैं इसके follow, obey, observe, participate, partake, join, involve और कंट्रीब्यूट।
फॉलो, ओबे और ऑब्जर्व का मतलब होता है पालन करना या अनुकरण करना, मतलब किसी बात को छोड़ने की जगह पर उसका पालन करना। और पार्टिसिपेट, पार्टेक, जॉइन, इन्वॉल्व और कंट्रीब्यूट का मतलब होता है भाग लेना, हिस्सा लेना या सम्मिलित होना। मतलब किसी चीज़ को परहेज करने की या किसी चीज़ को छोड़ने की जगह पर उसमें भाग लेना या उसमें सम्मिलित होना। एग्जाम्पल है, you should eschew smoking because you know it is dangerous to your health. आपको धूम्रपान से बचना चाहिए क्योंकि आप जानते हैं कि यह आपके स्वास्थ्य के लिए खतरनाक है। तो एसटीओ का मतलब होता है बचना या परहेज करना या त्यागना। नेक्स्ट वर्ड है हमारी लिस्ट में लैंडस्लाइड। लैंडस्लाइड एक नाउन है जिसका मतलब हम सभी को पता होता है कि भूस्खलन होता है। मतलब कि सिंपल वर्ड्स में अगर हम कहें तो हैवी रेन या किसी नेचुरल डिजास्टर की वजह से ज़मीन का खिसक जाना या उसका टूट कर गिर जाना होता है तो उसे बोलते हैं भूस्खलन। लेकिन यहाँ पर एक दूसरा मीनिंग भी होता है लैंडस्लाइड का, जो होता है भारी बहुमत, महाविजय, ज़बरदस्त जीत या महान सफलता। और लैंडस्लाइड एक नाउन होता है। सिनोनिम वर्ड्स हैं इसके triumph, victory, win, conquest, success, subjection, fruition, achievement, attainment और अकम्प्लिशमेंट। अचीवमेंट, अटेनमेंट और अकम्प्लिशमेंट का मतलब होता है उपलब्धि, लेकिन उसका एक मीनिंग ये भी हो जाता है कि उपलब्धि है तो मतलब कि ज़बरदस्त जीत है या कोई महान सफलता है। एंटोनिम वर्ड्स हैं इसके failure, defeat, fiasco, disaster, unsuccessfulness, setback, debacle और राउट, मतलब ज़बरदस्त हार या असफलता। एग्जाम्पल है the political team was hoping that it would win the election but was surprised by its landslide. राजनीतिक दल उम्मीद कर रहा था कि वह चुनाव जीतेगा, लेकिन अपनी ज़बरदस्त जीत से आश्चर्यचकित हो गया। मतलब पॉलिटिकल पार्टी को उम्मीद तो थी कि वो जीतेगी, लेकिन इतने ज़्यादा बहुमत से जीतेगी या इतनी ज़बरदस्त सफलता से जीतेगी या इतनी ज़बरदस्त सफलता उसको मिलेगी, उसकी उसे उम्मीद नहीं थी। तो लैंडस्लाइड का मतलब ज़बरदस्त जीत या भारी बहुमत। नेक्स्ट वर्ड है फ्रिटर। फ्रिटर यहाँ पर एक वर्ब है, लेकिन जब हम इसको नाउन की तरह यूज़ करते हैं तो इसका मतलब होता है पकौड़े या पकौड़ी जिसको हम खाते हैं। लेकिन यहाँ पर हम वर्ब की तरह बात कर रहे हैं तो fritter as a verb, fritter का मीनिंग होता है व्यर्थ नष्ट करना, व्यर्थ बर्बाद करना, गंवाना, उड़ाना, अपव्यय करना या दुरुपयोग करना। फिर चाहे वो मनी हो, टाइम हो, एनर्जी हो, किसी भी चीज़ के लिए हम फ्रिटर वर्ड का यूज़ कर सकते हैं। मतलब जब किसी भी चीज़ को एनर्जी, टाइम या मनी किसी भी चीज़ को बेकार में, फालतू में ही बर्बाद कर रहे होते हैं तो वहाँ पर हम फ्रिटर वर्ब का यूज़ करते हैं। सिनोनिम वर्ड्स हैं इसके squander, waste, dissipate, misspend, misuse, splurge, overspend, blow और लूज, मतलब कि बर्बाद करना या नष्ट करना। एंटोनिम वर्ड्स हैं इसके save, conserve, retain, keep, store, hold और एक्यूमुलेट, मतलब सुरक्षित रखना, संभालना या इकट्ठा करना। सेव, कंजर्व, रिटेन, कीप और स्टोर और होल्ड का मतलब होता है सुरक्षित रखना या संभाल कर रखना, और एक्यूमुलेट का मतलब होता है इकट्ठा करना, मतलब इकट्ठा करके संभाल कर रखना। एग्जाम्पल है इसका, He frittered all his money and precious time in gambling and other bad activities. उसने अपना सारा पैसा और कीमती समय जुए और अन्य बुरे कामों में बर्बाद कर दिया। तो फ्रिटर का मतलब बर्बाद करना या दुरुपयोग करना। तो ये था आज का वीडियो जिसमें मैंने आपके साथ शेयर किए हैं सिक्स वर्ड्स जो कि आपकी वोकेबलरी को स्ट्रॉन्ग बनाएंगे, क्योंकि बहुत ही यूज़फुल वर्ड्स हैं और साथ ही बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी हैं। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ नए वीडियो के साथ, तब तक अपना ध्यान रखें, सेफ रहें, साथ ही बाहर जाने से पहले मास्क का यूज़ ज़रूर करें।